तो आप एमपी sanjay singh को गिरफ्तार कर लिया गया ईडी द्वारा और उन्हें 10 अक्टूबर के लिए ईडी रिमांड में भी भेज दिया गया है। ईडी ने खुलासा करते हुए कहा कि sanjay singh को 2 करोड़ रुपए किकबैक के तौर पर दिए गए और दो इंस्टॉलमेंट्स में ये पैसे उनके पास पहुंचाए गए। आम आदमी पार्टी हालांकि कह रही है कि बड़े महीनों से ये इन्वेस्टिगेशन लिकर गेट में चल रही है, लेकिन कोई सबूत किसी भी सेंट्रल एजेंसी के पास नहीं है। ये दावा आम आदमी पार्टी की तरफ से किया जा रहा है। ईडी ये भी कह रही है कि sanjay singh ने अपने पार्लियामेंट्री असिस्टेंट विवेक त्यागी को अमित अरोरा के बिजनेस में शेयर दिलाने के लिए कुछ आ, आ, काम किए हैं, कुछ पॉलिसी में बदलाव किए हैं। Sanjay Singh will be in ED's custody till tenth of October. अपने रिमांड नोट में ईडी ने एक्सप्लेन किया कि कैसे एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को घोटाला करने के लिए, गड़बड़ करने के लिए पैसे दिए गए। ईडी का यह कहना है कि दिनेश अरोरा, जो कि इस मामले में आरोपी था और अब अप्रूवर बन गया है, उसने 2 करोड़ रुपए कैश में दो इंस्टॉलमेंट्स में sanjay singh के करीबी सर्वेश वर्मा को दिए। Additionally, the remand note states that Sanjay Singh offered a modification in the liquor policy through Manish Sisodia in exchange for a share in Amit Arora's business for his assistant Vivek Tyagi.
जो माननीय sanjay singh जी ने भी कहा कोर्ट के अंदर, यही दिनेश अरोड़ा और यही अमित अरोड़ा ने कई बार स्टेटमेंट्स दिए हैं और एक बार तो इसके स्टेटमेंट में लिखा है कि क्या भैया sanjay singh को किस आपने कोई पैसा दिया? बोला नेवर। तो ऐसी क्या बात हुई कि आज वो बदल गया स्टेटमेंट? बात ये हुई कि 1 अगस्त को इस शख्स को बेल मिला, ये बना अप्रूवर, और अप्रूवर बनने के बाद 14 अगस्त को ये स्टेटमेंट देता है। उस पे क्यों कोई ट्रस्ट करेगा? वो नेचुरल सी बात है, किसी का तुम कान फाड़ोगे, किसी का दांत तोड़ोगे, किसी की परिवार को धमकी दोगे, आप इस शर्त पे कि भाई तुमको तभी छोड़ेंगे जब तुम इन, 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 इन व्यक्तियों का नाम लोगे। तो sanjay singh का छोड़ो, वो तो मोदी का नाम ले ले।
Let's open this up and go across to our guests. Uh, we have Advocate Amit Tiwari, BJP spokesperson. We also have Parvinder Singh Sethi, political analyst on the broadcast. सबसे पहले सेठी साहब, ईडी कह रहा है कि sanjay singh को 2 करोड़ रुपए किकबैक दिए गए और कोर्ट ने भी ये माना कि मामले में दम तो है, योग्यता तो है। Court said that this is based on merit और uh, ये भी कहा that his arrest is warranted.
नहीं, देखिए, ये, ये तुष्टिकरण की राजनीति है, विपक्ष को टारगेट किया जा रहा है। आप देखिए ना, संवैधानिक संस्थाओं का मिसयूज करके आप, आप, आप जो अप्रूवर, उस अप्रूवर बनने से पहले तो वो कहता जी नो नेवर, और एक पैसे की रिकवरी नहीं है। पंद्रह महीने हो गए इस केस को, पहले sanjay singh का नाम आया, उन्होंने कहा जी गलती से आ गया, उससे पहले बाद में चार्जशीट में भी नाम नहीं था, बाद में अप्रूवर को प्रेशराइज करके, ब्लैकमेल करके किस तरीके से ईडी ने उसको फोर्स करा और sanjay singh का नाम दिलवाया गया और एक पैसे की रिकवरी नहीं है। सबसे बड़ी बात यह है, जो भारतीय जनता पार्टी है वो अपने फेलियर्स को, अपने जो उनका एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर है, लॉ एंड ऑर्डर फेलियर है, महँगाई, रोजगार, मजदूर, किसान, खिलाड़ी, हर जगह पे वो फेल हैं। वो उन चीज़ों को कवर अप करने के लिए विपक्ष को टारगेट कर रहे हैं। जितने विपक्षी पार्टियाँ जिनको चुनावों में नहीं हरा सकते, वो ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स के दबाव में।
ठीक है, आप कह रहे हैं कि केवल राजनीति इसके पीछे, ठीक है, ठीक है एडवोकेट तिवारी, एडवोकेट तिवारी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा उसको भी नजरअंदाज आप नहीं कर सकते।
जी।
सुप्रीम कोर्ट ये पूछ रहा है ईडी और सीबीआई दोनों से कि आप इसमें मनी ट्रेल को साबित करेंगे कैसे? तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक शॉकर तो दोनों एजेंसियों के लिए आया है, और ये राजनीतिक आरोप जो आप पर लग रहा है कि आप केवल पॉलिटिकल वेंडेटा कर रहे हैं।
बिल्कुल नहीं। मैं, मैं दोनों प्रश्नों का जवाब दे देता हूं। बिल्कुल नहीं, सुप्रीम कोर्ट से कोई किसी प्रकार का जो क्वेरीज रेज की हैं सुप्रीम कोर्ट ने, आप इस बात को समझिए, जब भी कभी किसी बेल एप्लीकेशन की सुनवाई होती है, ये कह रहे हैं संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग हो रहा है। इस देश में क्या सुप्रीम कोर्ट संवैधानिक संस्था नहीं है? सुप्रीम कोर्ट जब बेल एप्लीकेशन की सुनवाई कर रहा है तो बड़ा स्वाभाविक है कि वो प्रश्न पूछेगा, किस तरीके के, इस तरीके के प्रश्न पूछेगा कि केस क्या है, किसका क्या रोल है, आपके पास क्या एविडेंस है। और ये सिर्फ इसी केस में नहीं, कोई भी केस ले लोगे आप, इसी तरीके की क्वेरी सुप्रीम कोर्ट या किसी भी हाई कोर्ट की तरफ से आती हैं। अब मैं मनी ट्रेल का जवाब दे देता हूं। अभी तक सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं आया है, सुनवाई चल रही है। एएसजी एसबी राजू सर ने स्पेसिफिकली कहा है कि 30 से 45 मिनट और लगेंगे और मैं हर प्रश्न का जवाब दूँगा। हमारे पास आज क्या है? हमारे पास आज ट्रायल कोर्ट का ऑर्डर है, हमारे पास आज हाई कोर्ट का ऑर्डर है। और ये जो संवैधानिक संस्थाओं की बात कर रहे हैं, हाई कोर्ट भी एक संवैधानिक संस्था ही है और मेरे पास उस ऑर्डर की ये कॉपी है जो 3 जुलाई को हाई कोर्ट में जस्टिस डी के शर्मा जी का ऑर्डर आया। इसमें पैरा 69 में, अगर आप मुझे इजाजत दे पढ़ने की, 3 लाइन पढ़ूँगा बस मैं। पैरा 69 में साफ-साफ लिखा है, trial court relied on evidence, evidence की बात हो रही है, which shows that part of kickbacks और ब्राइब अमाउंट, जो 6% किकबैक लिया है इन लोगों ने, received from south lobby was sent or utilized in connection with election campaign of the AAP in Goa, and some cash payment through Hawala channels are alleged to have been sent to Goa for bearing the election expenditure, and fake invoices have been created as a cover up.
आप हाँ
तो ये एविडेंस के आधार पर भी दिल्ली उच्च न्यायालय, दिल्ली हाई कोर्ट ने स्पेसिफिकली कहा है कि हमने एविडेंस देखा है, ट्रायल कोर्ट ने भी देखा है, और उन्होंने बड़े स्पष्ट रूप से कहा है कि हवाला के जरिए पैसा गोवा भेजा गया और नकली बिल बनाए गए, ये दिखाने के लिए कि गोवा में जो खर्चा हो रहा है वो तो लेजिटिमेट है, वो तो जेन्युइन है।
जी जी हम्म ठीक है, ठीक है, आप कह रहे हैं कि जाँच एजेंसियों के पास सबूत है अपना, ठीक है, अपना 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 आरोप सिद्ध करने के लिए कोर्ट में एविडेंस है, प्रूफ है, आप ये कह रहे हैं।
सो आज हम अभी नहीं कह सकते, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने दीजिए। यस, बिल्कुल है।
आम आदमी पार्टी का कहना कि केवल राजनीति हो रही है। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। देखने वाली बात यही होगी कि कोर्ट में किस तरह से यह मामला आगे बढ़ता है, और अभी तक कोर्ट ने ना तो केस दरकिनार किया है, ना अभी तक किसी को दोषी ठहराया गया है।
आ, सारे केस झूठे लगा लगाए लगा रहे हैं ये लोग। तो कुछ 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 इतने केस लगा लिए, इतनी जांच कर ली, कुछ निकलता तो है नहीं। तो इस जांच जांच के खेल में आ, टाइम ही खराब होता है, सबका टाइम खराब होता है, जांच एजेंसियों का भी टाइम खराब होता है, सरकार का भी। सबको काम करना चाहिए, देश के लिए काम करना चाहिए, तभी तो देश तरक्की करेगा। क्योंकि मामला सर्विस है, मेरे को कोई टिप्पणी उस पर नहीं करनी चाहिए, लेकिन जिस तरह के सवाल कर रहा था उससे तो लग, मतलब एक तरह से एक फीलिंग आ रही थी कि गलत ही केस बना रखा है इन लोगों ने हमारे ऊपर।
लोग अरविंद केजरीवाल जी के ऊपर हंस रहे हैं और उनके चेहरे का तनाव देख रहे हैं, जिनका शिक्षा मंत्री जेल में हो, जिसकी पार्टी के सांसद से लेकर विधायक जेल में हो, और ये वो लोग हैं जो इंडिया अगेंस्ट करप्शन का नारा देकर आए थे और भ्रष्टाचार में डूबे हुए पाए गए। श्रीमान अरविंद केजरीवाल के पास जवाब नहीं है कि ये शराब घोटाले में जो शर्मसार इनको होना पड़ा है, उप मुख्यमंत्री से लेकर बाकी भी जेल गए हैं, लेकिन अभी किंग पिन बाहर है, किंग पिन का नंबर भी आएगा।